विजैसार एक ऐसा व्रिक्ष है जो मद्ध उचाई सी लेकर अधिक उचाई में पाया जाता है ये एक वण पाती व्रिक्ष है जिसकी उचाई 30 मीटर तक हो सकती है ये भारत नेबाल और श्री लंका में पाया जाता है भारत में ये परश्मी घाट और मत्ध प्रदेश के बनों में पैदा होता है विजय साल की लकड़ी आपको किसी भी आयुरबेदिक औशधी की दुगान में मिल जाएगी इस लकड़ी का रंग हलका या फिर गहरा लाल रंग का होता है आयुरबेद विशेशक्यों की माने तो विजय सार की लकड़ी औशधी गुणों का खाजाना है जो मधुमे यानि की शुगर, धातु रोग और गठिया जैसे रोगों के लिए राम बान है जिन पहाड़ी शेत्रों में ये लकड़ी पाए जाती है वहाँ इस लकड़ी का गलास मिलता है जिसमें पानी पीने से कई तरह की रोग दूर हो जाते हैं अब हम आपको बताएंगे कि विजैसार किन रोगों के लिए लाबदायक होता है तो बापको बता दे कि विजैसार की लकड़ी जोडों में दर्द में लाब देता है अमलिपित में भी लाबकारी होता है प्रमेह यानि धातु रोग में भी अचोख है हाथ पैरों में कमपन में भी लाबदायक होता है मधुमे यानि की शुगर जिसे हम डाइबिटेज के नाम से जानती है उसको नियंतरित करने में बहुत ही सहायक होता है उच्चे रक्तचाप यानि की हाई बलड प्रेशर को नियंतरित करने में सहायता करता है इसके नियमी सेबन से जोडों की कड़-कड़ बंध होती है, अस्थिया मजबूत होती है, शरीर में बधी हुई चेरवी को कम करके वजन और मुटापे को भी कम करने में सहायक है तो अचा के कई रोगों जैसे खाज-खुचली, बार-बार फोड़े फुनसी होते हैं, उनमें भी बहुत ही लाबकारी होता है चले जानते हैं कि विजैसार के सेवन का तरीका क्या होता है, यानि इस लकड़ी का इस्तमाल हम इन बीमारियों को दूर करने के लिए कैसे कर सकते हैं तो आपको बता दे कि विजैसार की सूखी लकड़ी लेकर उनके छोटे-छोटे टुकड़े कर दीजे, फिर आप एक मिट्टी का वर्तन ले और इस लकड़ी के छोटे-छोटे टुकड़े लगभग 25 ग्राम रात को एक गिलास पानी में डाल दे, सुबह तक पानी का रंग तो किसी आयूरबेद विशेशक की सलाह जरूर लें। अगर आप इसके साथ कोई एलोपैथी दवा ले रहे हैं तो सलाह लेना बहुत जरूरी है। मार्केट में मिलने वाले विजैसार की लकड़ी के ग्लास में भी पानी रखकर आप पी सकते हैं। तो दोस्तों अगर लकड़ी का इस्तमाल जरूर करें और गंभीर बीमारियों को दूर भगाएं। क्योरेन हेल्थ डेस्क से अभिशेक की रेपोर्ट